है लोग अप्राइब आज क्लास में हम लोग जो है मसल्स के बारे पढ़ेंगे आप जिस उम्र में हैं उसे टीन एज में है मेल लिया अब उम्र को इस उम्र में बोड़ी बिल्टिंग का बहुत ही जादा इंट्रेस्ट होता है पर बच्чик बनाते हैं बढमें अखिर वो वो जो system है, वो muscular system है आज के इस chapter में हम लोग देखेंगे muscles के बारे में कि muscles क्या हैं उनका structure कैसे है करती क्या है वाड़े किस location पे हैं उनके type क्या है इस सारे चीज़ों का हम लोग जिक्र करेंगे आपको बड़े ध्यान से इनके सारी physiology के बारे में सीखना है समझना है कैसे muscles contract करती है कैसे relax करती है मैंने बोग पे muscle लिखा हुआ है तो आज़े muscle के बारे में डिसक्स करते हैं सबसे पहले अगर आप देखें तो NCRT कहती है muscles are ये देखिया muscle are specialized tissue muscle are specialized tissue muscle are specialized tissue and mesodermal in origin and mesodermal in origin अब देखिये इसने बहुँ सारी बात एक बार में कह दी है समझना है आपको and mesodermal in origin मतलब जो muscles है वो specialized tissue है और muscles की जो origin है mainly वो जो तीन जर्म लेयर होती mesoderm or hindoderm जिसके आधार पे आप टिपलोगास्टीक है mammals में उनहीं से mesoderm की layer से muscles की origin होती है मतलब mesoderm की cells मिलके muscles का formation करती है यह कहने का मतलब वो परिलाइन में तो अगर आप लेकिन देखिए तो इसका exception भी है इस rule का इस तीन जो concept है इसका exception है exception यह है कि eye में जो हमारी eye है इस eye में जो iris की muscles है जो iris की muscles है मतलब जो हमारी eye में iris है उसकी जो muscles है वो muscles ectodermal in origin है यह देखिए muscles जो है वो ectodermal in origin है हमारी eye में iris की muscles है उनकी origin जो है ectodermal है यह एक exception है हम औरी बाडी में कि सारी में में iris की muscles है उनकी origin ectoderm से है यह पहला difference आजाता है muscles का मतलब origin में एक बहुँ टेक्निकल बात जो आपको सीखना है आपको पता होगा कि यहीं iris है जिसमें जो responsible for eye color जो eye color होता है वो इसी iris से कारण होता है यह देखिए responsible for eye color यह तो सारी muscles के और्चिन तो mesoderm से है लेकिन जो iris की muscles है उनकी और्चिन ectoderm से है यह पहली बात हो गई दूसरी बात यह पहला comment इनसे आड़े नहीं किया है दूसरा comment है they contributed दूसरा comment देखें आपनी मिसल्स का they contributed यह देखिए 40 to 50% body weight they contributed 40 to 50% body weight इसका मतलब यह होबा कि जो हमारी body है उसका 40 to 50% body weight को contribute करते हैं मतलब बनाते हैं एक ची जो छूटी जा रही है हम यह शुथक्षी ने कि आप देख ले माणी जी कहीं लिखा रहे है कि तूसरा मायोलाजी मायो... लोजी लिखा रहे पहला यह मायोलाजी लिखा रहे यह शार्पोलाजी लिखा रहे शार को टरम लग गया, तो मसल्स की स्टडी हो रही है, तो यह देखिए, they contributed 40 to 50% body weight, body weight का 40 to 50% body weight और contribute करते हैं, यह दूसरा कमेंट हो गया, इस्पेस्टाइज इस्टिस्यों है, मेजोडर्मी नुरिजीन है, और body का 40 to 50% बनाते हैं, NCRT ने इसके आगे चलके मसल्स की properties के बारे में discuss किया है, NCRT ने कहा कि मसल्स की properties के बारे मात कर लिजे, कि मसल्स में 4 property लिखी गई है, पहले property देखिए, यह पहले जो property है, उसको NCRT लिखा है, यह जो property इसे excitability कहते हैं, यह देखिए, excitability, पहला comment, मतलब मसल्स में एक property लिख, इसको हम लोग excitability कहना चाहते हैं, तो आप ऐसे नहीं सकते हैं, machine is excitable, excited by neurons and hormones, यह देखिए, मतलब जो neurons हैं और जो hormones हैं, वो मसल्स सेल्स को excited कर देते हैं, उनको normal state से excitable state में लाते हैं, यह पहली प्रापरटी होगी, excitable state में लाते हैं, यह कहना चाहते हैं, नर्द नर्शन और हर्गोन, दूसरी जो प्रापरटी हैं, वो है extensibility, यह देखिए, यह है, extensibility, तो यह देखिए, muscles are capable of extension, मतलब muscles चो है, extension भी कर सकती हैं, जरुवत पढ़ने पर extension की प्रापरटी आहा हो सकती है, extension मतलब बढ़ सकती हैं और घट भी सकती है, extension का sense यह हुआ, यह देखिए, excitability और extensibility, यह दो टर्म होगे, अगर आप तीसरी प्रापरटी देखिए, तो यह प्रापरटी है, contractility, यह देखिए, contractility, contractility, यह देखिए, यह मसल्स की तीसरी प्रापरटी होगे, यह से लोग contractility कह रहे हैं, तो contractility मने क्या आप आप समझें, देखिए, यह, मसल्स है, मसल्स है, प्रापरटी आफ कांट्रेक्शन, मसल्स है, पावर आफ कांट्रेक्शन, यह जो आप डेस्ट के बेंच पर अपना हाथ रखके, और अपनी मित्र से ऐसे लड़ाते हैं, ताकत दिखाते हैं मसल्स का, कि हम में ज़्यादा ताकत हैं, तो वो क्या कह उसे कहते हैं, उसे कहते हैं, चोथी प्रपरटी है, Elasticity, ये है, Elasticity ये चोथी प्रपरटी है, मतलब ये हुआ, After contraction, after contraction, muscles subcontact हो जाती है They were, they were, they were written to their, written to their, their original position मतला मसल्स जब contract हो जाती है Contraction के बाद, वो अपनी पुरानी पोजीशन में फिर सल लधाती है तो NCI-3 ने ये चार प्रापरिटी लिखी है आपको ये चारों प्रापरिटी में क्लियर करनी है कौन कोन सी प्रापरिटी है आप एक बार देख लें ये CRT लिखा हुआ है, मेरी मा, मेरा मन है या आप इसको से एक जान पहले property जिसे excitability कहते हैं दूसरी property property है जिसे extensibility कहते हैं तृसरी property जिसे contactivity कहते हैं और चोथी property है जिसे इन लोग elasticity कहते हैं ये चार property muscles के हैं जिसका जिकर आपकी CRT लिखिया हुआ है मसल्स के origin mesoderm से है लेकिन alis की मसल्स के origin एक्टिडर्म से है और ये पूरी body weight का 40-50% बनाती है, contribute करती है, आपको ये वा सिखनी है ये CRT का पहला paragraph है आई ये types of muscles देखा जाए muscles के type देखने हैं कि हमारी body में कितनी तरह की muscles पाई जाती है type देखने है, number नहीं देखने है type में कर आप देखें, तो जो इसका classification हुआ है तीन आधार पे हुआ है अगर आप इसके basis की बात करें कि किस basis पे muscles की type को मतलब muscles को माटा जाता है तो सबसे पहला कि muscle located कहां पे है ये पहला base हो गया, location का दूसरा जो base होता है वो होता है appearance का दिखाई कैसी पड़ती है appearance का और तीसरा होता है regulation का regulation by neurons regulation by neurons ये तीन basis हैं जिनके अधार पर हम लोग muscles को कहते हैं उसका क्या कहते हैं उसका हम लोग classification करते हैं तो कौन कौन से basis हैं एक लोकेशन के अधार पर दिखती कहां पर है दूसरी appearance है कहां पर उसकी appearance कैसी है और तीसरी उसके कौन से neurons या कौन से nervous system control कर रहा है इसके अधार पर muscles का होता है classification ये कहना चाहते हैं हम आप से तो अगर आप देखें तो इस पहली जो muscle है उस muscle को हम लोग skeletal muscle कहते हैं ये देखें skeletal muscle अब आपको जो भी classification करना है तो इस classification में आपको तीनों बाते देखनी हैं location भी देखना है appearance भी देखना है और regulation by neurons भी देखना है तो अगर आप skeletal muscle देख रहा हैं तो आप इसे लिख सकते हैं पहले location देखना है they were located they were located in our joints they were located in our joints ये पहली हमारे joints पड़े हुई है ये देखें joints of limbs है, ऐसा भी कर सकते हैं joints of limbs हमारे हाथ हो गए, पैर हो गए उनके joints हैं, उनके आसपास ये muscles पड़े हुई है ये हो गया इनका location साथ इसलिए इसको skeletal muscle भी कहते होंगे दूसरा देखिए उनका जो appearance है stripped appearance है stripped या striated है striated या stripped appearance है appearance है इसलिए इनको striated या stripped muscle भी कहते हैं stripped का मतलब ये हुआ कि इनमें alternate alternate eye और event पाए जाते हैं मतलब dark vent और light vent पाए जाते हैं इसलिए इनको आप लोग striated muscle कहते हैं इसका discussion अभी हम लोग करेंगे आगी चलके तो ये हो गया अगर आप regulation देखे तो देखे थे दियर contraction their contraction, their contraction is controlled by central nervous system, hence called, hence called, this is called voluntary muscles, hence called voluntary muscles. Their control is our central nervous system, so they call voluntary muscles. If you see the names, one is called skeletal, the other is called striated, and the other is called voluntary. This is called voluntary, which has three names. The skeletal is called because the joints are located. The striated is called because they get an alternate dark and light band. The voluntary is called because they are controlled by central nervous system. Our body is also called major person. If you see the function, what are your feet doing? The feet are the same. These are the same, but in the front of your feet, the functions are called two. Which one is called movement or locomotion. This means movement or locomotion. This is the first one is this work. The second one is changing of body posture. यह देखे चेंजिंग ओफ बाडी पोस्चर यह है चेंजिंग ओफ बाडी पोस्चर मतलब जो हमारी बाडी का पोस्चर है वो इसे चेंज करती है यह NCRT ने लिखा है है बहुत सारे फंक्शन जैसे अगर आप इसका देखना चाहें तो आपने ऐसे किया फिर आपने ऐसे किया फिर ऐसे किया फोस्चर किया तो यह चो आपने किया है यह सारे किस मसल के कारण हो रहा है आपने मंसी कर रहा है न भए तो इस मसल को कौन सा मसल कहते है इस मसल कौन लोग इसकलेटल मसल कहते है तो जॉइंट के आसपास है स्ट्रेटिट अपियरेंस है और उनका जो कंट्रोल है वो सिंटल नर्विस सिस्टम मतलब ब्रेन और स्पानल कार्ड कर रहा है इसलिए हम लोग बालूंटी मसल कह रहे हैं यह हमारे एक्षाओं से पर चलती है और इनका दो मूपमेंट दिखा गया है एक तो ही मूपमेंट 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 करती है मतलब हम जो चल रहे हैं जॉइंट से पर यह पहला काम करती है और दूसरा हमारे बाडी के पोस्चर को चेंज करती है यह दो काम हो गया है इन मसल्स का तो दूसरी जो मसल है इसका अगर आप देखे यहाँ पर देखे इसका जो दूसरा टाइप है अगर आप इसका दूसरा टाइप देखते हैं तो इसे उन लोग विस्रल मसल कहते है यह देखे विस्रल मसल क्यों कहते हैं पहले आप यह समझे दूसरी टाइप है अच्छा विस्रल मसल के साथ साथ इने हम लोग स्मूथ मसल भ कहते हैं तो आप तो टोर्टल टाम कितने हो गई आप देखें को हम आप औरते रहेते हैं यह लिए कि इसे डाम्तिर मेशन को आप औरुमांुटरी मेशनित तो आप कतों गलार सकते हैं कि सर ये नान इसके लेटल मसल है अगर आपको नाम मिले तो आप चिंता न करें एक सर ये डिसकसन नहीं हुआ था अब हमने इस जितने नाम लिखे हैं सब की मिनी निकाली जाए पहले लिखा जाता है विस्टर मसल्स का मतलब ही हुआ यह देखिए प्रेजेंट इन ल लाइनिंग्स आफ विस्टरल आर्गंस जो विस्टरल आर्गंस जो विस्टरल आर्गंस है उनकी लाइनिंग्स पर यह पाय जाता है लाइक नाम लिखे लाइक कहां पाय जाता है यह लिखे अगर आप डाजेस्टिव सिस्टम लिख रहे हैं तो अलिमेंटरी कैनाल यह दे मस्कुलोरिस है अगर आप पयाद नहीं है यह लेयर है जहां पर यह पाई जाती है मस्कुलोरिस है दोसा देखे मस्कुलोरिस एलिमंटी कैनल के बाद यूरानी ब्लेडर की बाल पर पाई जाती है यह भी यूरानी ब्लेडर की बाल पर पाई जाती है और कहां भी पाई जाती है? ये देखें, elementary canal के भाद ये blood vessels भी पाई जाती है blood vessels के case में इन्हें हम लोग बि 누ी का media कहते हैं और भी पाई जाती है अगर आप के यात मुका तो ये uterus में भी पाई जाती है uterus में सबसे बड़ी पाई जाती है वहाँ पर इने हम लोग मायो मीटियम कहते है यह देखे इतने तो इनके नाम हो गए यह मैंने आपको क्या बता दी अगर आप ध्यान से देखें तो हमने पढ़ा दी लोकीशन तो कहां कहां पर है हमारी किसकी सिस्टम में एलेमेंट्री कैणल के कैस में इसी लेंर का नाम मसकुलेरिस है ऐसे आप उडरलाइंग करें था कि आप van डाउной की ने रहें यह देखें उराflan्यू बेडल के कैस में इनका नाम जो है टतरसर मुसल है यह तीसरे लेखें ब्लैट मीरिश के कैस में इनका नाम जो है टून का मीडिया है और यूटरस के केस में जो यह हमारा यूटरस है फेमिल में उसके केस में यही मायमीरिट हैं यह है आप एदर आई बैंड पढाने है बने पढ़ेंगे अभी आप A-band और I-band पढ़ेंगे तो इसलिए उन में इने band नहीं पाई जाते हैं यह मतलब गुए तीसरा क्या है regulation यह देखे regulated by regulated by regulated by यह देखे ए यह यह यस पूरा नाम अदर में आप से बूरू तो आप एंगे साथ इसका पूरा नाम है autonomic nervous system तो इसलिए यह जो हुती है यह involuntary होती है involuntary होती है और जादा तर जगहां पर इनके movement को इनके movement को movement ना कहके हम लोग peristensis कहते हैं यह देखें पेरistensis कहते हैं जादा तर जगहां पर elementary canal भी peristensis कहते हैं उराइन bladder में भी blood vessels में भी और uterus में भी peristensis कहते हैं इनके movement को generally हम peristensis कहते हैं अगर आप इनका function देखें तो इनका function in CRT ने दो लिखा है परिया लिखा है transportation of food transportation of food transportation of food in food in stomach यह elementary का ना लिख सकते हैं दूसरा NCRT ने लिखा है movement of gametes movement of gametes in phallopian tube यह दो जिक्र NCRT में लिखा है इसलिए मैं लिख देता हूँ क्योंकि हमें CRT को clutch करके चलना है कहीं ऐसा ना हो जाए कि हम ज्यादा भी द्वान होने के चक्कर में अपनी CRT को फूल जाए और फिर दबड़ा जाएगी बात तीसरी जो muscle है उसे देखें आप यह देखें तीसरी जो muscle है उसे देखें आप तो यह है कहाँ पर अगर आप इसकी location लिखते हैं तो यह wall of heart में है wall of heart heart की wall में है वहाँ पर इसे हम लोग myocardium कह रहे है myocardium कह रहे है यह देखें myocardium कह रहे है अगर आप इसको देखें तो यह structurally associated है this structurally associated नहें मतलब इसका उनलब ही हुआ छए का this appearance is distributed a structurally associated है मतलब this is st olho at the PRO making functionally smooth functionally smooth अलब मतलब यह हुआ functionally smooth अलब हुआ आप इस पुरे board पर आप कहीं देखें तो क्या कहीं smooth देखें जहांग है कहीं देखें द्या जहां से कहीं देखेंग है functionally smooth है इसका essence यह हुआ कि regulated by autonomic nervous system regulated by autonomic nervous system तो बताई यह autonomic nervous system control करेगा तो voluntary होंगी कि involuntary आफ़र्ट सो बोलेंगे सर यह involuntary है nature में appearance में तो यह voluntary behavior है इनका क्योंकि card stated है अगर कोई मसल stated होगी तो बताई यह कैसी होगी voluntary muscle कहेंगे इसे अगर कोई stated होगी तो आप इसे कोई मसल कहेंगे देखे कहीं लिखा होगा आपने इसार यह voluntary muscle है stated तो है लेकिन control जो है आपना भी nervous system कर रहा है structure के अधार को यह muscle है और function के अधार पर यह देखे इस muscle की nerve-like activity है आरकिस पर यह कम पतली है बाइंटिकल से ज़्यादा मोटी है बाइंटिकल से लेफ्टिकल में यह सबसे ज़्यादा मोटी पाई जाती है यह cardiac muscle तो cardiac muscle है एक बात हो जहां रखेगी यहां बार ब्रांस्ट होती है इसका जो सबसे characteristic feature है जिसका जिक्र मुझे करना चाहिए वो है कि इसमें intercalated disc पाई जाती है intercalated disc अगर आप इस intercalated disc का दर्शन करना हो ज्यान लेना हो तो यह हम पढ़ रहे है muscle chapter और इस टाइम आप अगर intercalated disc दिखना है तो आप चले जाए tissue आए chapter में वहाँ पर इसका जिक्र है ब्रांस्ट है तो अगर आप से मैं function पूछ हूँ कि क्या है function इसका तो आप कहेंगे sir generation लिए देता हूँ generation and conduction of action potential generation generation and conduction of action potential for a heart rate conduction of action potential जो heart है उसमें action potential है develop करती है और heart beat को generate करने का काम करती है pace maker heart beat को generate करता है yese node और जो बच्चे होए bundles होती है इस muscles के वो bundles क्या करते हैं उस heart beat को आगे तरफ conduct करते हैं आप ने पढ़ा होगा yese node से a b node, a b node से bundle आफिस bundle आफिस है पुर्पिंजे फाइबर पे hard beat चलती है अगर आप यह देखें तो यह muscle stated है बार में दुबारा जिकर कर देता हूं कि muscle to stated है appearance to stated है लेकिन control को न कर रहा है autonomic nervous system तो मतलब control जो कर रहा है autonomic nervous system इसलिए फंक्शनली स्मूथ है जिकर NCRT का है आपको ध्यान से देखना है इन तेनों में से आपके इस खूबसूरत NCRT ने किया हुआ है मेरे दोस्त मुहबबत कर लीजे इस से इस से ज़्यादा मुहबबत आपको किसी भी subject में हो ही नहीं सकती है यह NKD का challenge है मैंटा मेंडल ने अपने experiment में जब उसने experiment करने सुरू की मतलब P plant के उपर तो उसने जोर है कुछ टेकनिक्स डेपलब की जैसे कि P plant क्या था बाइसेक्सपॉल था और P plant पे self-pollination पाए जाता था तो अगर वो कुछ ऐसा ना करता कि क्योंकि एंडूसियम दानूसियम दोनों एकी फ्लावर पे थे तो अगर वो controlled bleeding नकराता तो वो research कर ही न पाता है research में क्या होता है human का interfere होता है तो वो ये चाहता था कि जब वो चाहे तभी pollination हो मतलब plant अपने आप self-pollination कर पाए बरकि वो artificial cross-pollination कराना चाहता था जैसा कि यहां पर लिखा है technique of mental tactics of mental इसको जिक्रिशियाटे ने किया हुआ है तो हम चाहते हैं कि एक बार इसको आप सीख जाए कि technique का मतलब क्या है क्योंकि जो pea plant था मतलब जिसपे वो research कर रहा था जो pea plant था वो bisexual था bisexual किसी plant को तब कहते हैं जब उसके एंडूसियम और गानूसियम दोनों एक साथ पाए जाए पे plant bisexual था और उसके शिल्फ पॉलिनेशन था शिल्फ पॉलिनेशन था मतलब एक ऐसा पोधा है एक plant है जिसके पास क्या-क्या चीज़े हैं देखिए यह ऐसे flower रहा होगा इसमें यह ऐसे कैलिक्स है यह देखिए यह कैलिक्स है यहाँ बर यह कोरोला है कैलिक्स है, कोरोला है फिर एस पे एंडूसियम और गानूसियम है यह देखिए यह एंडूसियम है और फिर यह गानूसियम गानूसियम तो बीच में ही होगा मतलब ऐसे आप समझें कि फ्लावर है इसमें मेल फ्लावर की शीकसर आज sky तो उसने दो टेक रख्नंक अपनाई उसने पहला काम किया इमस्कुलेशन किया इन इन इंसलेशान कीया, इन इन इसलेशान का मतलब यह हुआ, उसने क्या किया? रिमूबल आफ एंथर आप इनसी आटिम देखें कि एक कैची से एक कैची से एंथर को कट किया जा रहा है रिमूबल आफ एंथर एंथर मतलब मेल सेक्स आरगन या फीमेल सेक्स आरगन एंथर अगर आप समझ रहे हैं तो मेल सेक्स आरगन है मेल सेक्सारगन को उसने यहां से मालेज जी अगर यह एंथर है तो इसने क्या किया इस फ्लावर से इस एंथर को निकाल दिया ममा Pret लेते हैं कि पिस्टिल है अभी तहीं जट है कि आई से क्षार्गन हो गा अगर बंज करॉलौंअ इस LAUGHTER को इसक पॉलेटिम तो निकालए है तो तोंकि अगर निकाल लें के पीछों क्या मतलत क्या है इंम था अगर एक ही फ्लावर पे मेल फिमेल दोनों से शार्गन होंगे तो क्या होगा वो फ्लावर सिर्फ पॉलिएशन कर लेगा तो अगर आप से कोई कुछें कि इमस्कुलेशन का इम क्या था तो इमस्कुलेशन की रियल मेनिंग होई कि रिमीबल आफ एंथर एंथर को निकाल दिया और वो चाहता था कि इस फ्लावर पे सिर्फ पॉलिएशन ना हो ये पहली टेक्निक उसने अपनाई इमस्कुलेशन आप सोचो कि 1856 में एंथर को कट करके करना और सिर्फ पॉलिएशन को रोकना ये सोचना है बहुत बड़ी बार थी दूसरी टेक्निक उसने जो अपनाई वो अपनाई इसमें बैगिंग कही ये रेखिए बैगिंग की बैगिंग क्यों पैगिंग में नहीं हुआ ये देखिए उसने क्या किया कवरिंग आफ कवरिंग आफ कार्पिल कवरिंग आफ कार्पिल या मेली स्टिग्मा की बात हो रही यहां पर बाई बटर पेपर उसने जो फिमेल से सारकन है उसको उसने बटर पेपर से बंद कर दिया अच्छा क्यों बंद कर दिया ये जो बटर पेपर ये पिस्टिल है इ वह वाधब रखागे म माने इसके ऊपर से बटर पेकर लगा पिया तो बटर पेपर लगाने का फाइदा क्या हुआ है इसका वह चाहता था ड़ो प्र्वेंट क्या ? तू प्र्वेंट अन्वांटेड तू प्र्वेंट क्या ? निचुडिल क्रास पॉलली सीशन डू सबस्केरो zu착 क्रास प्राशल вол्sk ना हो कोई दूसरा इस सट यहां परना आयाinda और वो cross fallation करे, वो जब चाहे तभी cross fallation हो, कुमला कि इन दोनों टेपनिक से, मतलब इन इसकलेशन और wagging से, दोनों टेपनिक से, वो जो है, natural bleeding को रोखना चाहता था, और control bleeding डिपलप करना चाहता था, मिंडल ने ये दो टेखनिक अपनाई की, इन इसकलेशन में इसने एंथर पर इसके सिवावाप के बात देखना है, कुछ count questions, फार्मूले में जो आपको याद करने है, ये फार्मूले है, जो आपको याद करने है, फार्मूले के कहले, एक या फार्मूला आप न लिखे, यहाँ आप लिख सकते हैं, बेरी इंपॉर्टेंट बाते हैं, जो आपको method है जिसे हम लोग checker board method कहते हैं यह दिखें चेकर checker board method कहते हैं इसका मतलब क्या हुआ आभी भी समझ लेजे checker board method का मतलब क्या हुआ इस method में क्या होता है कि 2 gamete है जिनने दिखाना है एक हमें male gamete को so करना है तो male gamete को अगर हम लोग so करते हैं इस method में तो उन्हें हम लोग horizontally explain करते हैं दिखाते हैं भाई है horizontally जो है इस board में horizontally male gamete को explain किया जाता है लेकिन अगर आप से कोई पूछे female gamete को कैसे explain करते हैं तो आप इसको याद करिएगा इस method में female gamete को हम लोग vertically explain करते हैं इस वर्टिकली एक्स्पिन टरफ यहां पर हो बैद गोर्ट में दिंग्न करना है नैंने पर यहां पर एक धनली घंक है और इंद शनली एंगचर अबटोgoing खाहिसने के लाघने बन सकते हैं यहां अनले कि फो फेकर कि यह हो जाए के रमेस काफुन поддержब다 सब्सक्राइट है इसा करा है कि फुलिटी को सब्सक्राइब bose오hnod मिलन पाइस दो दो गधन और यह joygious फेड़न फेड़न तो तोटल अगर आप फिनोटाइब देखेंगे तो सारे पोधे क्या है टाल है क्योंकि उसमें दो हेट्टो जाएका स्टाल है और दो हेट्टो जाएका स्टाल है लेकिन अगर आप जीनोटाइब फिनोटाइब देखेंगे तो दो होमोचाएका स्टाल है और दो हेट्टो ज नई जनरेशन के बारे में यह बताता है combination of new generation आप इस तरह से आराम से नई generation के क्या combination होंगे क्या genotype होगा इसको explain कर सकते हैं इस Reginald के या Punit के square method से चेकर बोर्ड method को कहते हैं इसमें ध्यार रहना है कि male gamit को horizontally express करते हैं और female gamit को लोग vertically express करते हैं ये बाद आपको सीखनी हैं आई ये हम लोग मोनोहबृतास देखते हैं